तो welcome है दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं skmu Dumka का syllabus और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो minor paper Hindi का है यह। तो minor paper Hindi में semester-1 में जो भी लोग रखे हैं 75 मार्क्स का आएगा गुरु, ठीक है। और इसमें पास करने के लिए आपको लाना पड़ेगा 30 नंबर, ठीक है, समझ गए हैं। 1 मार्क्स वाले 5, 5 मार्क्स वाले 2 और बाकी 15 मार्क्स वाले 4 क्वेश्चन होंगे, समझ रहे हैं बात को। अब देख लीजिए, तो minor paper Hindi 1A में आपका जो है ये 4 टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे। हिंदी कहानी के 2 टॉपिक हैं और हिंदी कविता के 2 टॉपिक, ठीक है। अब इसी से रिगार्डिंग मैंने जो क्वेश्चन बने हैं वो बना दिया है। क्वेश्चन यहाँ पे 2 ही बने हैं, बाकी सभी हिंट कर रहा हूँ क्योंकि यह टॉपिक आपका बहुत ईजी पड़ेगा या फिर बहुत महंगा पड़ेगा, जैसा आप समझें। हिंदी पहला है हिंदी कहानी के उद्भव एवं विकास पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ये आपका एक क्वेश्चन रहेगा। और हिंदी कविता के उद्भव एवं विकास पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। एक है आपका कहानी और एक है कविता, दोनों सेम टॉपिक है, सेम स्ट्रक्चर से बनेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करके ही जाइएगा, डेफिनेटली ये आएगा ही आएगा। उसके साथ आपको हिंदी कहानी में ये सारी चीज़ पढ़ लेने हैं। इसमें सदगति पढ़ना है प्रेमचंद का, ठीक है। आकाशदीप पढ़ लेना है, ये प्रसाद जी लिखे हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है। फिर उसने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का लिखा हुआ है, ठीक है। Then है हमारा यहाँ पे हार की जीत, ये सुदर्शन जी का लिखा हुआ है। आपको 1 मार्क्स में आएगा कि आकाशदीप किसने लिखा था, प्रसाद, वहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। किसने कहा था, किसकी कविता है, सॉरी किसकी कहानी है, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी का, यही आएगा आपका एग्जाम में। हार की जीत ये सुदर्शन जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तीसरी कसम, बाप रे <laughs> नाम सुन के लगता है कोई फिल्मी डायलॉग है, तो यह फणीश्वर नाथ रेणु जी की रचना है, ठीक है। फिर है डिप्टी कलेक्टर, यह अमरकांत का रचना है। तो ये आपको पढ़ लेने हैं कहानी में। उसके बाद कविता में ये आपको पढ़ने हैं। कविता में आपका तुलसीदास जी का है पुष्प वाटिका प्रसंग, ठीक है। फिर है हमारा आरंभ के 5 पद और ये दोनों, ठीक है, आरंभ के 5 पद। फिर आपको पढ़ना है निज भाषा भारतेंदु जी का, भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिसे हिंदी साहित्य का पिता भी कहा जाता है। Then है आपका अरुण यह मधुमय देश हमारा, ये भी प्रसाद जी का लिखा हुआ है। आगे है जागो फिर एक बार, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का। हिमालय दिनकर जी का लिखा हुआ है, रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्र कवि, ठीक है। तो ये टॉपिक आप कम से कम पढ़ के नहीं तो लेक्चर सुन के जाइएगा, गूगल में सब पढ़ा हुआ है, सब कुछ देख लीजिएगा, ठीक है। और ये 2 क्वेश्चन आपके डेफिनेटली एग्जाम में आएगा, दोनों हो सकता है दोनों आ जाए या फिर 2 में से एक तो 100% आएगा, तो सॉल्व करके जाइएगा घर में। बाकी ऑल द बेस्ट है मेरी ओर से। और सेक पेपर, AEC paper, digital education, उन सब का मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ skmu का, देखिए किसी भी यूनिवर्सिटी का देखिए, और चाहे skmu का ही देखिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। और एग्ज़ाम से पहले मैं और एक बार सबका अच्छे से वीडियो बना दूंगा।
फिलहाल मेरा एमए का एग्ज़ाम चल रहा है, इस कारण मैं आप लोगों को वीडियो प्रॉपरली नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो मैं अच्छे से वीडियो और भी लाता, बहुत सारा छोड़ छोड़ के दे रहा हूँ, बहुत सारे सब्जेक्ट को अभी छोड़ दिया हूँ। Thank you, bye.